हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज बात करेंगे एसबीआई की एक बेहतरीन फंड जिसमें कि आप इन्वेस्ट करके बहुत ही मिनिमम अमाउंट जमा करके आप बहुत ही बेहतरीन राशि पा सकते हैं। और एसबीआई का फंड है, इससे पहले भी आपको जितने भी एसबीआई से रिलेटेड फंड मैंने बताए हैं सब का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है और आप लोगों ने भी कमेंट करके बताया कि हाँ इस फंड में मैंने इन्वेस्ट किया और बहुत अच्छा Return अभी मिल रहा है मुझे। तो आज एक और अच्छे फंड के बारे में आपको जानकारी मिलने वाली, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए जिससे कि आगे आने वाली वीडियोज की जानकारी आपको मिलती रहे। ये जो एसबीआई का फंड है ये है एसबीआई का small cap fund. Small cap fund direct plan इसका नाम है। ये आप किसी भी म्यूचुअल फंड जहां से भी आप परचेज करते हैं, किसी भी ऐप से इसको परचेज कर सकते हैं। अब क्या-क्या इसकी विशेषताएं हैं उस पर बात करते हैं। सबसे पहले बात करें इसके Return की, तो ऑल टाइम Return जो अभी तक दिया हर साल, बहुत पुराना फंड है और हर साल लगभग 26 से 27% का एक एवरेज Return दे रहा है। पिछले पांच सालों में लगातार पांच सालों का अगर एवरेज देखें तो 32% का Return दिया है। पिछले तीन सालों की एवरेज की बात करते हैं तो 27-28% का Return दिया है और पिछले एक साल में उनचालीस से 40% का Return आपको मिला है। अभी मात्र छह महीनों का अगर Return हम लोग देखते हैं तो 20% से ज्यादा का Return दे चुका है। इसके बाद बात करते हैं इसमें इन्वेस्ट किस तरीके से आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप मंथली इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको मात्र पांच सौ रुपए पर महीने से स्टार्ट इसमें कर सकते हैं। और अगर आप वन टाइम करना चाहते हैं तो अभी ये फैसिलिटी इसमें अवेलेबल नहीं है, जैसे ही अवेलेबल होगी आपको इन्फॉर्म कर दी जाएगी। अब इसके बाद बात करते हैं कि जो आपके पैसे आप इसमें इन्वेस्ट करेंगे वो कहाँ कहाँ इसके द्वारा इन्वेस्ट किया जाता है और जिससे आपको Return अच्छा मिलता है। वो है Blue Star Limited. Top holdings की बात कर रहा हूं मैं, जो पांच सबसे ज्यादा इन्वेस्ट जिस कंपनियों में ये करता है उसकी बात करें तो Blue Star Limited, Finolex Industries, Kalpataru Project International, GE T and D India और वर्लपूल ऑफ इंडिया लिमिटेड। ये पांच सबसे ज्यादा इन्वेस्ट करने वाली कंपनी है जिसमें ये सबसे ज्यादा इन्वेस्ट करती है। और अभी तक जो पैसे इसके पास जमा हुए हैं वो बत्तीस हजार सात सौ इकसठ करोड़ रुपए लोगों ने अभी तक इसमें इन्वेस्ट किए हैं। अब चलते हैं Return कैलकुलेशन। आपने देखा कि 27-28% का Return हर साल दे रहा है, तो हम लोग इतना हाई Return की बात नहीं करेंगे क्योंकि हो सकता है फ्यूचर में जाके कुछ डाउन हो कुछ अप हो, तो उसको एक साइड में रखते हैं और यहाँ पे हम लोग 18% पे कैलकुलेट करते हैं। 18% में अगर दो हजार रुपये आप पर महीने का जमा करते हैं मैंने आपको छियासठ रुपये जो बताया वो पर डे, अगर आप सिक्सटी सिक्स रुपये पर डे आप बचाते हैं तो सिक्सटी सिक्स इंटू अगर थर्टी कीजिएगा आप तो ये हो जाएगा लगभग आपको उन्नीस सौ अंठानवे रुपए के आसपास आपको ये बनेगा, ठीक है। यानी कि दो हजार रुपये आप पर महीने का अगर इन्वेस्ट करते हैं तो एक लाख बीस हजार रुपये आपके पांच साल में इसमें इन्वेस्ट होंगे और आपको Return मिल जाएगा अठारह परसेंट के अकॉर्डिंग पचहत्तर हजार तीन सौ सोलह रुपये। टोटल वैल्यू एक लाख पंचानवे हजार तीन सौ सोलह रुपये की हो जाएगी। फिर चलते हैं दस सालों के लिए तो दो लाख चालीस हजार का आपका इन्वेस्टमेंट होगा, चार लाख बत्तीस हजार का Return होगा, टोटल वैल्यू छह लाख बहत्तर हजार की हो जाएगी। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, पंद्रह सालों में तीन लाख साठ हजार का इन्वेस्टमेंट, चौदह लाख अठहत्तर हजार का Return, टोटल वैल्यू अठारह लाख अड़तीस हजार की। और बीस सालों में देखें तो चार लाख अस्सी हजार का इन्वेस्टमेंट, बयालीस लाख छह हजार का Return, टोटल वैल्यू छियालीस लाख छियासी हजार की। पच्चीस सालों में जो है, हम लोग पच्चीस सालों तक ही कैलकुलेट करेंगे, ज्यादा तीस साल पैंतीस साल का टारगेट नहीं लेंगे। पच्चीस साल, अगर आपकी एज आज पच्चीस भी है तीस भी है तो पचपन पचास की एज में आपको ये राशि मिल सकती है। तो पच्चीस सालों का अगर हम लोग लेखा जोखा देखें तो छह लाख रुपए आपका इन्वेस्ट होगा, एक करोड़ दस लाख छियालीस हजार रुपए आपको Return मिलेंगे, टोटल वैल्यू एक करोड़ सोलह लाख छियालीस हजार की हो जाएगी। ये कब पॉसिबल है? जब आप हर महीने दो हजार रुपए जमा करते हैं या उससे ज्यादा करते हैं और आपको Return हर साल जो है अठारह परसेंट या उससे ज्यादा मिलता है। जो अभी सिचुएशन है वो सत्ताईस परसेंट मिल रहा है, हो सकता है ये और भी आगे बढ़ जाए, सत्ताईस से तीस भी हो जाए, तो ये राशि ढाई तीन करोड़ भी पहुंच जाएगा। लेकिन जो हमने कैलकुलेट किया अठारह परसेंट, हो सकता है इससे थोड़ा डाउन चला जाए, पंद्रह परसेंट, सोलह परसेंट, बारह परसेंट, फिर भी ये राशि आपको पचास लाख सत्तर लाख के आसपास जरूर मिलेगी। ये चीजें हो गई। अब कुछ प्लस पॉइंट की बात करते हैं। एक प्लस पॉइंट इसका है एक्सपेंस रेशियो, जो कि बहुत ही मिनिमम है, जीरो पॉइंट सिक्स फोर परसेंट। दूसरा है इस कैटेगरी में, स्मॉल कैप फंड कैटेगरी में एसबीआई बहुत अच्छा Return दे रही है, हाई Return कैटेगरी है ये, तो इस फंड में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन एक चीज मैं आपको साफ-साफ कह दूं, इन्वेस्ट करने से पहले उतार चढ़ाव इसमें पॉसिबल है, कभी आपका फंड ऐसे ऊपर भी जाएगा तो कभी एकदम से डाउन भी जाएगा। इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। कभी भी फिक्स Return की गारंटी लेके इन्वेस्ट मत कीजिएगा, और जब भी इन्वेस्ट करें तो सारी चीजों को खुद से समझे, किसी के कहने किसी के वीडियो देखने से इन्वेस्ट बिल्कुल ना करें। सारी चीजों को समझे, या आपको पूरी जानकारी नहीं पता चल पा रही तो आप किसी फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेके उसके बाद ही इन्वेस्ट करें। तो चलिए, ये वीडियो आपको कैसी लगी और भी किसी फंड के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इसी तरह के एक वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में।